Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
Hi friends, welcome to learn gardening. तो आज हम सीखेंगे करेले के बीज को कैसे कलेक्ट करते हैं। आइए। तो फ्रेंड्स, फिर से एक बार स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने गार्डनिंग चैनल पे। तो आइए हम आज सीखेंगे करेले के बीज को कैसे कलेक्ट करते हैं। ये देखिए, ये इसमें करेला लगा हुआ था और इसको हमने नहीं तोड़ा, छोड़ दिया, और क्योंकि ये एक अकेला ही लगा हुआ था यहाँ पे, तब वो धीरे धीरे पक के पीला हो गया और फिर मैंने ध्यान नहीं दिया। और एक दिन जब मैं सुबह आई तो इस पे देखा, मैंने इसको देखा इस तरह का, मैंने सोचा ये अचानक से इस पे फ्लावरिंग इस टाइप की कहाँ से आ गई, यहाँ पे तो कोई इस टाइप का फ्लावर का पेड़ भी नहीं है। फिर मैं जब धीरे धीरे नज़दीक आई इसके तो मैंने देखा कि अरे ये तो करेला इस तरह का हो गया है फटके, ये पककर बिल्कुल फटकर देख रहे हैं कितना खूबसूरत कलर आया इसका। बीज का एक बिल्कुल स्कारलेट कलर का है इसका बीज और हल्का ऑरेंज समझ लीजिए इसके ऊपर का है करेला का ऊपरी हिस्सा। और ये बहुत ही खूबसूरत लगा मुझे देखकर, मैं तो बहुत बता नहीं सकती हूँ, मुझे अजीब बहुत अच्छा लगा यानी कि। और फिर मैंने उसको रहने दिया दो चार दिनों तक पौधे में ही। फिर देखा, मुझे लगा कहीं ऐसा नहीं चिड़िया वगैरह खा जाए, तो एक दिन मैंने उसको तोड़कर ऐसे ही हल्के शेड में जहाँ पे मतलब थोड़ी धूप छाँव दोनों हो, वहीं पे मैंने रख दिया था। और ये अब बिल्कुल सूख चुका है और अच्छे से ये तैयार हो गया है। और देख रहे हैं इसमें पांच सीड है, सीड्स हैं। तो इनको मैं अब ये बिल्कुल अच्छे से सूख गई है, तब इनको जिपलॉक्स बैग में मैं रख दूंगी या एयर टाइट कंटेनर छोटा टाइप का हो उसमें कोई सा भी हो उसमें हम बंद करके रख देंगे। और इसको फिर हम ग्रो करेंगे स्प्रिंग सीज़न में, जब ये सर्दी का सीज़न जा चुका होगा तब इसको ग्रो करेंगे। और फिर हम ग्रो की करेला के ग्रो करने की हमने वीडियो पहले भी डाली थी। और फिर अगर इसे मैं ग्रो करूँगी तो इसकी इसे मैं ज़रूर शेयर करूँगी आप लोगों से। तो मैं आगे भी आप लोगों को बहुत चीज़ों की जानकारी देने वाली हूँ। मेरे टमाटर के पौधे भी बड़े हो रहे हैं, बहुत हेल्दी हो रहे हैं, उसके बारे में भी मैं आपको बताऊँगी। तो उम्मीद करती हूँ ये वीडियो ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। और हाँ फ्रेंड्स, आप प्लीज़ मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताएं और मेरे चैनल वीडियो को प्लीज़ शेयर करें और मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। बाय।